हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB NTPC and group D latest update, इतनी बुरी खबर, ये क्या हो गया? क्या ये न्यूज़ सही है? जी हाँ फ्रेंड्स, इतनी बुरी खबर कैसे आ सकती है? देख रहे हैं आप क्या लिखा हुआ है, स्नातक ntp के रिजल्ट में नहीं होगा बदलाव, रेल मंत्रालय। तो आखिर ये क्या हो गया? क्या ये न्यूज़ सच में सही भी है या फिर गलत है, जानबूझकर अफवाह फैलाया जा रहा है आप लोग को केवल परेशान करने के लिए? यहाँ पे देख रहे हैं इतने सारे प्रोसेस बढ़ चुके हैं, कंसर्न सजेशन तक लिए जा चुके हैं, सब कुछ किए जा चुके हैं। रेल मंत्री साहब बार बार बोल रहे हैं कि हम रिपोर्ट आने के बाद ही कुछ करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। तो ये न्यूज़ बीच में कहाँ से आ गया है? इसके नीचे कुछ और भी लिखा हुआ है, ग्रुप डी की परीक्षा में नहीं होगा कोई बदलाव, यानी कि यहाँ भी ये लोग जो मतलब कि सी बी टी टू इंट्रोड्यूस कर चुके हैं, इसे भी वापस नहीं करेंगे, इसका मतलब ये निकलता है। फिर वो तो न्यूज़ देखने में पता चलेगा क्या है और मतलब कितनी सच्चाई है, ये बहुत जानना जरूरी है। नहीं तो अगर ऐसा होगा तो फिर इतना बड़ा प्रोटेस्ट करने का क्या मतलब रह जाएगा और ये सब कंसर्न सजेशन लेने का क्या मतलब रह जाएगा, मुझे नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, तो आप लोग थोड़ा सा मतलब कि सतर्क रहा करें, कोई भी न्यूज़ फैलता है तो पहले उसकी जाँच पड़ताल खुद कर लिया करें। मुझे भी एक लोगों ने भेजा स्क्रीनशॉट, मुझे कहीं से भी सही नहीं लगता है। वैसे इसमें गलती क्या है मैं इसमें पकड़ने का प्रयास करूँगा, वीडियो, वीडियो में पूरा पढ़ूंगा, इसमें मतलब न्यूज़ में क्या लिखा हुआ है, शायद इसमें कुछ ना कुछ प्रूफ मिल जाए जिससे पता चल जाए कि ये बिल्कुल फेक है, इसका रियलिटी से कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, तो देखते हैं इसमें क्या है। ये देखिए, स्नातक ntp के रिजल्ट में नहीं होगा बदलाव, रेल मंत्रालय। ये पटना का न्यूज़ बताया जा रहा है। वरिष्ठ संवाददाता, फोटो किसका लगा हुआ है? राजीव जैन, अतिरिक्त महानिदेशक एवं प्रवक्ता रेल मंत्रालय। ठीक है, तो ये बताया जा रहा है, मतलब रेल मंत्रालय के प्रवक्ता खुद बताए हैं राजीव जैन जी कि रिजल्ट में कोई बदलाव होने वाला नहीं है। ठीक है, तो देख लेते हैं इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। स्नातक ntp के रिजल्ट में किसी तरह का बदलाव नहीं किया जाएगा। छात्रों को परीक्षा से पूर्व सारे पैटर्न की जानकारी दे दी गई थी। इस संबंध में रेल मंत्रालय के अतिरिक्त महानिदेशक एवं प्रवक्ता राजीव जैन ने बताया कि 2019 में जब परीक्षा संबंधित विज्ञप्ति जारी की गई थी, उस वक्त हर पॉइंट पर जानकारी उपलब्ध कराई गई थी। उन्होंने कहा कि छात्रों को परीक्षा के पूर्व ही हर तरह की आपत्ति पर सवाल उठाना चाहिए था। यानी इनके कहने का मतलब है कि हम सब कुछ आपको इन्फॉर्म कर चुके थे, अगर आपको कुछ भी आपत्ति करना था तो परीक्षा के पूर्व किए होते, अब करने का कोई मतलब नहीं है, अब मतलब रिजल्ट रिवाइज नहीं होगा, कोई बदलाव नहीं होगा, ऐसा ये कह रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा हुआ है इसके आगे। उन्होंने कहा कि छात्रों को परीक्षा के पूर्व ही हर तरह की आपत्ति पर सवाल उठाना चाहिए था। एक तो कोरोना के समय में बहुत मुश्किल दौर में परीक्षा आयोजित कराई गई, अब रिजल्ट को लेकर विरोध करना भी गलत है। तो ये कह रहे हैं कि मतलब कि एक तो कोरोना के मुश्किल समय हम परीक्षा करा लिए हैं और उसमें अगर आप रिजल्ट का विरोध करेंगे तो ये काफ़ी गलत है, मतलब दोबारा रिजल्ट प्रिपेयर करना इतना आसान नहीं है। तो आगे क्या लिखा, अब बदलाव संभव नहीं है। उन्होंने बताया कि उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट करने की प्रक्रिया मूल अधिसूचना यानी 28 फरवरी 2019 को प्रकाशित C E N zero one two thousand nineteen के पैराग्राफ थर्टीन में विस्तार से बताई जा चुकी है। तो कह रहे हैं कि जो शॉर्टलिस्ट करने की प्रक्रिया है, जो मूल अधिसूचना आई थी, नोटिफिकेशन आया था जो अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को रिलीज़ हुआ था, ठीक है, जिसका नंबर है C N zero one two thousand nineteen, उसके पैराग्राफ थर्टीन में पूरा डिटेल में बताया गया है कि हम कैसे इस प्रक्रिया को अपना रहे हैं। तो इस रोजगार अधिसूचना में तेरह श्रेणियों के बारे में विज्ञापन दिया गया था जो स्नातकों के लिए थी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला तो फेक न्यूज़ ये निकल जा रहा है कि जो तेरह श्रेणी में विज्ञापन आए हैं ये सभी स्नातक के लिए नहीं थे, ठीक है। लेवल टू और जो लेवल थ्री थे वो अंडर ग्रेजुएट के लिए थे, यानी कि ट्वेल्थ वालों के लिए थे, ठीक है। जो आपका जो और जो कैटेगरी हो जा रहा है लेवल के, मतलब कि लेवल फोर फाइव सिक्स का, ये आपका हो जाता है आ, किस, किसके लिए, ये आपका स्नातक के लिए हो जाता है, ठीक है। मतलब इसमें क्या है, स्नातक आ जाएंगे और टू थ्री वाला स्नातक और जो आपका ट्वेल्थ वाले हैं पूरा स्नातक वो भी आ जाएंगे, ठीक है। तो इसमें क्या है, आगे देख लेते हैं। इसमें से छः पूर्व स्नातकों के लिए थी, हाँ ये भी सही है, चलिए ठीक है, पूरा बात मैंने देखा पहले। तो छः जो पूर्व स्नातकों के लिए, इन तेरह श्रेणियों को सातवें केंद्रीय वेतन आयोग के वेतनमान स्तरों यानी स्तर दो, तीन, चार, पाँच और छः के आधार पर पाँच समूहों में बांटा गया था और प्रत्येक श्रेणी के लिए भर्ती की चरणवार प्रक्रिया पहले ही सी एन के पैराग्राफ तीन दशमलव छः में स्पष्ट रूप से बताई जा चुकी है। तो कहा जा रहा है कि इन सभी तेरह श्रेणियों को सा, सातवां जो केंद्रीय वेतन आयोग था उसका जो वेतनमान स्तर था उसके हिसाब से इन तेरह मतलब जो कैटेगरी है, पोस्ट है, इनको छः स्तरों में बांट दिया गया था, ठीक है, जिसके बारे में तेरह पॉइंट छः में पहले से ही बता दिया स्पष्ट रूप से। प्रत्येक उम्मीदवार पात्रता की शर्तों के तहत इन सभी या तेरह श्रेणियों में से किसी एक को चुनने के लिए स्वतंत्र थे। उन्होंने बताया कि प्रावधानों के तहत ntp द्वितीय चरण की परीक्षा के लिए बुलाए जाने वाले उम्मीदवारों की संख्या स्वीकृत पदों की संख्या की केवल दस गुना होती है। उम्मीदवारों के हितों की रक्षा के लिए पदों की संख्या का दस गुना बुलाने के नियम को C N zero two thousand nineteen में रिक्तियों की संख्या का बीस गुना बढ़ा दिया गया। जब सभी स्तरों पर शॉर्ट लिस्टिंग की गई तो यह सुनिश्चित किया गया कि मेधावी उम्मीदवार अवसर से वंचित ना हो। यानी कहा जा रहा है कि जब शॉर्टलिस्ट किया गया तो मतलब कि जो मेधावी उनको अवसर से वंचित ना किया, इसका मतलब क्या है कि उनको कहीं अगर दो जगह हो रहा है तो उनको मौका दिया, तीन जगह हो रहा है तो उनको हर जगह मौका दिया, ऐसा ना उनका अवसर वहाँ से छीन लिया जाए। यानी ये कहीं से भी मुझे नया न्यूज़ नहीं लगता है फ्रेंड्स, ये मुझे लगता है जनवरी के आसपास का है जब प्रोटेस्ट अभी स्टार्ट हुआ था, क्योंकि उस टाइम भी लगातार रेलवे क्लेरिफिकेशन पर क्लेरिफिकेशन दिए जा रहा था और इसमें नए न्यूज़ से कोई भी मतलब रिलेशन नहीं निकल रहा है कि आज या कल का हो, ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, ठीक है। बट मुझे आज अभी स्क्रीनशॉट मिला है, लेकिन कहीं से मैं नहीं कह सकता हूँ कि आज का, क्योंकि इसमें कहीं भी कंसर्न सेशन का चर्चा नहीं किया गया है कि कंसर्न सेशन के बाद हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। ये पुराना लग रहा है जब प्रोटेस्ट चला तब का। I think ये चौबीस या पच्चीस जनवरी का हो सकता है या फिर मैक्सिमम छब्बीस जनवरी का हो सकता है, ठीक है, उसके बाद का नहीं होगा। ये जो न्यूज़पेपर है उसी चौबीस पच्चीस छब्बीस के आसपास का है, इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये पुराना न्यूज़ है, फिर से किसी ने वायरल किया जानबूझकर परेशान करने के लिए, ठीक है, इसका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं है। अब देख लीजिए ग्रुप डी में क्या लिखा हुआ है, तो ग्रुप डी के परीक्षा में नहीं होगा कोई बदलाव। आरआरबी ग्रुप डी के वैकेंसी के बारे में उन्होंने बताया कि मूल अधिसूचना में अधिसूचित किया गया था कि सीबीटी एकल या बहुचरण में आयोजित किया जा सकता है। ये बात सही, नोटिफिकेशन मेंशन था कि सीबीटी जो एक या दो हो सकता है। अंतिम अधिसूचना में यह एकल चरण में आयोजित किया गया था। कह रहा है पिछले बार जब वैकेंसी आई थी अठारह ली उसमें एकल चरण में आयोजित किया गया था। हालांकि पिछली भर्ती में देखी गई कुछ अनियमितताओं के कारण आरआरबी के अध्यक्षों की एक समिति नियुक्त की गई थी। समिति ने दो चरणों में सीबीटी आयोजित करने की सिफारिश की, जो कि सीमित उम्मीदवारों के सीबीटी टू आयोजित करते समय सख्त नियंत्रण का प्रयोग किया सके। तो कह रहा है पिछले बार कुछ अनियमितता देखा गया था जब एक एग्जाम हुआ था, तो इस वजह से समिति गठित की गई थी कि फिर से इस पर कुछ नया विचार किया जाए। तो नया विचार किया गया कि दो सीबीटी कराया जाए। सीबीटी टू में क्या रहेगा, कम कैंडिडेट रहेंगे तो थोड़ा सा सख्त नियम वगैरह नियंत्रण वगैरह रहेगा, जिससे धांधली वगैरह नहीं हो पाएगा। तो इसमें लगभग एक दशमलव एक पाँच करोड़ आवेदन प्राप्त हुए हैं और सीबीटी को सौ से अधिक चरणों में करा कई दिनों तक लिया जाएगा। ये चरण मतलब शिफ्ट की बात हो, सौ से अधिक सीटों कई दिनों तक लिया जाएगा। प्रत्येक पाली में अलग अलग प्रश्न पत्र होंगे, इसलिए सामान्य परिणाम तैयार करने के लिए व्यापक सामान्यीकरण करने की आवश्यकता होगी। कह रहे हैं कैंडिडेट्स काफ़ी अधिक हो जाए, जब काफ़ी शिफ्ट में एग्जाम होगा, सामान्य परिणाम तैयार करना होगा, यानी कि नॉर्मेशन करना होगा, तो काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, काफ़ी बड़ा नॉर्मेशन करना पड़ जाएगा, जिस पर भी विवाद चल ही रहा है। ठीक है, तो सीमित शॉर्टलिस्ट किए गए उम्मीदवारों के साथ द्वितीय चरण सीबीटी आयोजित करने से व्यापक सामान्यीकरण से बचा जा सके। कह रहा है कि अगर सीमित शॉर्टलिस्ट किया जाए, यानी कि मतलब बीस गुना पंद्रह गुना बुला लिया जाए, तो फिर थोड़ा सा कम सामान्यीकरण करना पड़ेगा, कम लोगों को क्वालिफाई करना पड़ेगा एक एग्जाम से। ठीक है, तो यहाँ से क्या होगा, सामान्यीकरण में उतना डिफरेंस नहीं आएगा, इन नॉर्मेशन उतना डिफरेंस नहीं आएगा। ठीक है, इस आधार पर तैयार की तैयार की गई योग्यता अधिक निष्पक्ष और न्यायपूर्ण होगी। तो कह रहा है कि इस आधार पर जो योग्यता तैयार की जाएगी वो अधिक न्यायपूर्ण और निष्पक्ष होगी। सही है भैया, हम मान लेते हैं न्यायपूर्ण निष्पक्ष होगी, बट आप लोग ऑलरेडी तीन साल लेट कर चुके हैं, अब और आप लोग कितना लेट करोगे। ठीक है, वैसे मैं बता दूं सब कुछ हट चुका है, ये सब फेक न्यूज़ है, इससे कोई मतलब नहीं है। ये चौबीस पच्चीस के आसपास का कोई न्यूज़पेपर है, ठीक है, ये जानबूझकर फैलाया जा रहा है आपको परेशान करने के लिए, इसका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं है, तो आपको इससे परेशान नहीं होना है। ये अभी का न्यूज़ नहीं है, अभी जो होना है मैं आपको बता चुका हूँ क्या क्या चल रहा है बोर्ड में, क्या क्या कैसे कैसे प्रोसेस होगा, सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ। आपका रिजल्ट भी रिवाइज होगा, group D C B T two भी हटेगा और जो न्यू मेडिकल स्टैंडर्ड आया है वो भी वापस हो जाएगा। ठीक है, तो आपको इन सबसे परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप लोग बस अपनी प्रिपरेशन पर फोकस करिए, अपने एग्जाम पर फोकस करिए, बाकी किसी की बातों पर ध्यान न दीजिए कि कौन क्या कह रहा है, क्या नहीं कर रहा है, क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है। ठीक है, ये सब फेक न्यूज़ और फेक न्यूज़ हमेशा फैलते रहते हैं, मैं आपको बार बार बताता रहता हूँ कि ऐसे न्यूज़ से आप सावधान रहे, खुद सोचे यहाँ पे कि क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है। हेडिंग देखिए स्नातक एनटीपीसी लिखा है, जबकि एनटीपीसी केवल स्नातक नहीं था, गैर स्नातक के लिए भी था। तो यहाँ पे ये हेडिंग इतना खराब बनाया गया है कि इससे पता चल जाता है कि मतलब फेक टाइप का न्यूज़ है ये। वैसे भले रियल रहा उस दिन न्यूज़पेपर में, लेकिन अभी का नहीं, प्रेजेंट का नहीं है, ये उसी टाइम का चौबीस पच्चीस जनवरी के आसपास का है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।